तो ज़रूरी नहीं कि किसी और का शासन हो तभी हम डिपेंडेंट हो। अगर हम किसी चीज़ पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाते हैं तब भी तो वही हालत हो जाती है ना। और ऐसा ही कुछ एडिक्शंस के साथ में भी होता है। एडिक्शंस मतलब आदत फर्स्ट डिग्री, लत उसकी हाईएस्ट डिग्री, जैसे हम एडिक्शन बोलते हैं। और आज की बुक समरी कुछ इसी बारे में है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की समरी। तो आज की बुक समरी Irresistible, जिसे लिखा है Adam Alter ने। और आपको याद होगा 2010 में स्टीव जॉब्स ने आईपैड लॉन्च किया था। उन्होंने बोला था कि सबके पास आईपैड होना ही चाहिए। आईपैड एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, ये हमारे एक्सपीरियंसेस को एकदम अलग लेवल पे ले जाता है। लेकिन शायद आपको ये बात नहीं मालूम होगी कि स्टीव जॉब्स ने अपने बच्चों को कभी आईपैड टच भी नहीं करने दिया। जी हाँ, जर्नलिस्ट और बायोग्राफर ने ये प्रूव करके दिखाया कि स्टीव जॉब्स के घर में आईपैड अलाउड ही नहीं था, क्योंकि स्टीव जॉब्स से बेहतर कौन जान सकता था कि मोबाइल डिवाइसेस कितने एडिक्टेड होते हैं। इसीलिए स्टीव जॉब्स ने कभी भी अपने बच्चों को अपने प्रोडक्ट यूज़ करने ही नहीं दिए। क्या आप जानते हैं फ़ोन इतने एडिक्टेड क्यों होते हैं? क्या आपको जानना है कि हम खुद को और अपने बच्चों को फ़ोन के एडिक्शन से कैसे बचा सकते हैं, जो हम सब की लाइफ को अडिक्ट कर, अफेक्ट कर रहा है? तो अगर आपका भी यही सवाल है तो आपकी ऑडियो, आज की ऑडियो बुक समरी आपके लिए ही है। अगर आप पेरेंट्स कैटेगरी में आते हैं, टीनेजर्स है, कॉलेज स्टूडेंट है या फिर बिलेनियर है, आपको ये बुक ज़रूर सुननी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की समरी और लाभ उठाते हैं इस समरी को शुरू करते हैं उनकी लिखी बुक को द Irresistible। तो शुरुआत कुछ इस तरीके से है कि हम आपसे कुछ सवाल पूछेंगे और हर सवाल के बदले में आपको इस स्केल के अनुसार ही अपने आप को मार्किंग देनी है। Zero is for not applicable, one for बहुत कम या रेयरली, टू फॉर कभी कभार या फिर ओकेजनली, थ्री फॉर फ्रिक्वेंटली यानी कि बहुत बार, फोर फॉर ऑफन यानी कि अक्सर, फाइव फॉर ऑलवेज यानी कि हमेशा। तो अब पहला सवाल है, जितना आपने सोचा था उससे तकरीबन कितनी देर तक आप ऑनलाइन रहते हो? नंबर टू है, तकरीबन कितनी बार लोग आपके हमेशा ऑनलाइन होने का शिकायत करते रहते हैं? तीसरा सवाल है, तकरीबन कितनी बार आप बिना काम पड़े भी अपना ईमेल चेक करते रहते हो? चौथा सवाल है, तकरीबन कितनी बार फ़ोन की वजह से आपकी नींद पूरी नहीं हो पाई है? और पांचवा सवाल है, तकरीबन कितनी बार आपने जब ऑनलाइन थे ये कहा कि बस थोड़ा सा और। आप बहुत ही ऑनेस्टली अपने आप को मार्किंग दीजिए। और इस स्केल में अगर आपके जवाब सात या उसके नीचे तो इसका मतलब ये है कि आप इंटरनेट एडिक्ट नहीं हैं। लेकिन अगर आपने आठ से बारह के बीच स्कोर किया है तो आपको माइल्ड इंटरनेट एडिक्शन है। आपका अपने मोबाइल टाइम पर अभी भी कंट्रोल है। अगर स्कोर तेरह से बीच में है तो आप एक मॉडरेट इंटरनेट एडिक्टर हैं। आपका फ़ोन आपको फ्रीक्वेंट प्रॉब्लम दे रहा है। अगर आपने इक्कीस से पच्चीस के बीच स्कोर किया तो समझ लीजिए आपको मोबाइल की खतरनाक हद तक एडिक्शन हो गई है।
आपका फ़ोन यूज आपको और आपके करीब लोगों को सीरियस प्रॉब्लम दे रहा है। इस किताब में हम पढ़ेंगे कि हमको online shopping, video games, binge watching या फिर सोशल मीडिया की एडिक्शन क्यों होती है। हम इसके अहम कारण पर डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि हम अपने बच्चों को इन सब चीज़ों से एडिक्ट बनाने के लिए कैसे रोक सकते हैं। इस किताब में ऐसे सॉल्यूशंस और सुझाव दिए गए जो हमको इंटरनेट एडिक्शन से छुटकारा दिलाने में मदद कर सकता है। और हम इस बुक में उन अलग अलग जाल यानी कि ट्रैप्स के बारे में भी जानेंगे जिससे हम कभी भी उस दोबारा उसके शिकार ना हो सके। तो बिल्कुल कंसंट्रेशन के साथ में तैयार हो जाइए और स्टार्ट करते हैं ये पहला chapter, the rise of behavioural addiction. Addict कोई भी बन सकता है, इसकी कोई स्पेशल कैटेगरी होती ही नहीं है। आप या फिर हम कोई भी किसी लत का भी शिकार हो सकते हैं। हम ये नहीं बोल सकते कि ऐसा हमारे यहाँ या हमारे पड़ोस में नहीं होता है। डोंग नंग एक, एक वियतनाम के वीडियो वीडियो गेम के डेवलपर हैं। 2013 में उन्होंने एक गेम रिलीज़ की जिसे वो भी बहुत खेलते थे। ये गेम उनका ब्रेन चाइल्ड था। इस गेम में प्लेयर को उस उड़ती हुई चिड़िया को रास्ते की रुकावटों को पार करा करके उसे आगे बढ़ाना होता था। चिड़िया को कहीं टकराना नहीं था वरना आप हार गए। प्लेयर्स को चिड़िया को बचाने के लिए मोबाइल स्क्रीन पर लगातार टैप करते रहना होता था। ये गेम रातों रात पॉपुलर नहीं हुई। इस गेम को हिट होने में पूरे आठ महीने लगे। जनवरी 2014 की बात थी। ये गेम एप्पल स्टोर की सबसे ज़्यादा डाउनलोड होने वाली गेम बन गई थी। डोंग नंग ने सिर्फ एड रेवेन्यू से एक दिन के पचास हज़ार डॉलर कमाए। उनके तो खुश होना चाहिए था उनको कि उनको अपनी सक्सेस सेलिब्रेट भी करनी चाहिए थी, मगर आप जानते हैं डॉन खुश नहीं थे। उन्हें लग रहा था जैसे उन्होंने एक मॉन्स्टर बना दिया है। एक यूज़र ने एप्पल के स्टोर पर कमेंट में लिखा कि इस गेम ने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी है, ये कोकीन से भी बदतर है। एक और यूज़र का कमेंट आया, इस गेम को डाउनलोड मत करना, मैं सो नहीं पाता हूँ, खा नहीं पाता हूँ, मैंने अपने सारे दोस्तों को गंवा दिया, मैं सारा दिन ये गेम खेलता रहता हूँ। सिर्फ एक महीने के बाद फरवरी 2014 में डोंग ने ट्वीट करते हुए लिखा, I am sorry, अब से 22 घंटे बाद ये मैं गेम हटा दूंगा, अब मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ। और उन्होंने अपना वादा पूरा किया। बात सिर्फ ये थी कि ये गेम बहुत ज़्यादा एडिक्टेड थी। कई लोगों की लाइफ में इस गेम की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी। डोंग ने गेम को हटा दिया और ख़ुद भी कहीं गायब हो गए। वे लोगों का सामना करने से बच रहे थे। क्या आपने इस गेम का नाम सुना है? क्या आप भी इस गेम के एडिक्ट रहे थे? ये कोई और गेम नहीं बल्कि फ्लैपी बर्ड था। ऐसा कोई मोहल्ला नहीं था, कोई बस्ती नहीं थी और कोई देश नहीं था जो इस गेम के एडिक्शन का शिकार ना हुआ हो। कहने का मतलब यह है कि एडिक्शन हर जगह है। गली मोहल्ले के नुक्कड़ में जो सिगरेट बिकती है उसके अंदर भी ड्रग्स है। दुनिया के हर इलीगल चीज़ में एक नशा छुपा है। लेकिन एडिक्शन की चीज़ें सिर्फ बाहर ही नहीं बल्कि हमारे ऑफिस, घर और बाकी जगहों में भी मौजूद होता है। ये हमारी जेब के अंदर ही है और इस वक्त हमारे हाथ में भी पकड़े हुए हैं हम। ये नशा है हमारा फ़ोन। इंटरनेट एडिक्शन टेस्ट ने हम आपने कितना स्कोर किया था आपकी लाइफ में, करियर में या फिर फैमिली में जो भी प्रॉब्लम होती है, शायद उसकी वजह भी ये मोबाइल ही हो सकता है।
और इससे बचने का कोई रास्ता नहीं है, आप चाह करके भी इससे दूर नहीं रह सकते हो। और इस बात को समझने के बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर। The addict in all of us, यानी कि किसी की लत छुड़ाने के लिए उसको उस चीज़ से ही दूर रखो ही तरीका होता है कि उस इंसान को उस चीज़ से दूर रखो जिसकी उसको एडिक्शन है। जैसे अगर आपको ऑनलाइन गेमिंग की लत है तो फिर कभी उस शहर में या फिर उस घर में या फिर उन दोस्तों के पास में लौट के मत जाइए जिनके साथ आपको उस एडिक्शन लगी थी। खुद को ऐसे माहौल से हमेशा बचा करके रखे जहां आपको एडिक्शन की लत लगी थी, क्योंकि वो शहर, वो जगह या वो लोग आपको सम, उस नशे की लत दोबारा लगा सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे आइजैक वेस्टबर्ग की एक स्टोरी लेते हैं जिसे वर्ल्ड ऑफ वॉरक्राफ्ट का एडिक्शन था। 1992 में आइजैक वेनेजुएला में पैदा हुआ था। उसको बेहद प्यार करने वाली माँ और ख्याल रखने वाले पिता मिले थे। हालांकि उसके पिता का बहुत काम रहता था और काम, काम के सिलसिले में वो सारा दिन बाहर रहता था।
था।
आइजैक को जोर से लग, गले लगा लेते जब उसके पेरेंट्स घर पे आते। आइजैक को खूब प्यार मिलता था। सब कुछ ठीक चल रहा था कि उसके पेरेंट्स का तलाक हो गया। वो और उसकी माँ वेनेजुएला छोड़ के मियामी में रहने लगे। अपने पूरे टीनेज के दौरान आइजैक अकेलेपन से जूझता रहा। उसके पेरेंट्स के तलाश तलाक की वजह से वो कभी वेनेजुएला तो कभी यूएस रहता था। वो दोस्त तो जल्दी बना लेता पर उसकी फ्रेंडशिप लॉन्ग टाइम तक नहीं रह पाती थी और ना ही उसके ऐसे खास दोस्त कभी बन पाए जिससे वो अपनी फीलिंग्स और ड्रीम्स शेयर कर सके। आइजैक ने चौदह साल की उम्र में वॉरक्राफ्ट खेलना स्टार्ट कर दिया था। बाकी प्लेयर की तरह वो भी एक गिल्ड में शामिल हो गया था। गिल्ड मेंबर रोज़ आपस में चैट करते थे और काम रेडी बनाते थे। आइजैक की अपनी गिल्ड मेंबर्स के साथ में क्लोज फ्रेंडशिप हो गई थी। वो वॉरक्राफ्ट की दुनिया के जरिए उसको एहसास हुआ कि डीप फ्रेंडशिप किसे कहते हैं, क्योंकि रियल लाइफ में उसके ऐसे कोई मीनिंगफुल रिश्ते नहीं बन पाए थे। फिर उसे वॉशिंगटन डीसी के अमेरिकन यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल गया। उसका पहला सेमेस्टर अच्छा गुजरा, वो स्ट्रेट ए स्टूडेंट था। लेकिन सेकंड सेमेस्टर में आइजैक काफ़ी स्ट्रेस में रहने लगा। वो हॉस्टल के कमरे में अकेलापन महसूस करता था, इसलिए उसने फिर से वॉरक्राफ्ट खेलना स्टार्ट कर दिया और वो सारे सब्जेक्ट में स्ट्रेट ए से सी डी ई तक पहुंच गया था। आइजैक की माँ ने उसका एडमिशन रीस्टार्ट में करवा दिया। ये दुनिया का पहला इंटरनेट एडिक्शन ट्रीटमेंट सेंटर है। रीस्टार्ट उन टीनेजर्स का ट्रीटमेंट करते हैं जो ऑनलाइन गेमिंग एडिक्ट है। ये सेंटर एक सिक्स वीक प्रोग्राम ऑफर करता है जहां पार्टिसिपेंट्स को रीस्टार्ट सेंटर में रहना पड़ता है और ये जगह सिएटल के जंगलों के अंदर है। इस सेंटर में टीनेजर्स को किसी भी तरह का गैजेट्स रखने और यूज़ करने की मनाही है। इन लोगों को नेचर के बीच में रहना रहता रहना होता है। उनको टॉयलेट साफ करना, अंडे पकाना वगैरह वगैरह और मॉर्निंग में अपना बिस्तर ठीक करने जैसे बेसिक स्किल सिखाई जाती है। इन बच्चों को रोज़ फिटनेस जिम में ट्रेनिंग भी दी जाती है। आइजैक ने भी अपने सपने अपने छः हफ्ते वहाँ पे फिटनेस प्रोग्राम को पूरा किया। उसने उसे पहले से बेहतर फील हो रहा था। उसे फील हुआ कि जैसे उसकी लाइफ फिर से एक बार ट्रैक पे आ गई हो। लेकिन फिर एक गलती हो गई। आइजैक को फिर से वॉशिंगटन डीसी में अमेरिकन यूनिवर्सिटी जाना पड़ा क्योंकि उसे अपनी कॉलेज डिग्री पूरी करनी थी। पर जहाँ पर आपको कोई लत लगी हो उसी जगह दोबारा जाना बहुत बड़ी गलती होती है।
आइजैक को वो डेट अच्छे से याद है। वो दिन था 21 फरवरी 2013 का। बस इतना हुआ था कि उसे अपने एक वॉरक्राफ्ट गिल्ड के फ्रेंड का मैसेज किया। आइजैक कॉन्फिडेंट था, उसे भरोसा था कि वो इस गेमिंग एडिक्शन से पूरी तरीके से रिकवर हो चुका है, इसीलिए वो अब दोबारा इसका शिकार नहीं बन सकता था। पर जब उसके फ्रेंड ने उसे ये पूछा कि क्या वो एक छोटे से वॉरक्राफ्ट सेशन को ज्वाइन करना चाहेगा, तो आइजैक मना नहीं कर पाया। 21 फरवरी के दिन आइजैक ने फिर से वॉरक्राफ्ट खेला और अगले पाँच हफ्तों तक खेलता ही रहा। यहाँ तक कि वो उस रूम से भी बाहर नहीं निकला। उसने नहाना छोड़ दिया, क्लास अटेंड करना छोड़ दिया, बस वो दिन रात वॉरक्राफ्ट ही खेलता रहता था। उसे एक गेम की ऐसी लत लगी जिसे वो चार घंटे ही सो पाता था और जब उठता तो फिर से वापस से खेलना स्टार्ट कर देता था। वो पूरे पैंतीस दिन उन्हीं कपड़ों में रहा जो उसने इक्कीस फरवरी को पहने थे। उसने कॉलेज हॉस्टल के डोरमैन के साथ ऐसी सेटिंग कर ली थी कि वो उसका खाना सीधे उसके रूम में पहुंचा देता था। आइजैक के डेस्क पर कचड़े का ढेर लग गया था। उसके मोबाइल पर 142 142 कॉल आए थे, लेकिन उसने एक का भी रिप्लाई नहीं किया था। फिर जब एक सौ तैंतालीसवां कॉल आया तो उसने उठा लिया। ये उसकी माँ का कॉल था। उसकी माँ ने बताया कि वो दो दिन बाद उससे मिलने आ रही है। तब जाकर के आइजैक ने फाइनली गेम छो खेलना छोड़ा और अपनी हालत देखी तो हैरान रह गया। वो एक महीने से वही कपड़े पहना था। खाने पीने के खाली पैकेट से उसका रूम भरा हुआ था। उसके बालों में गंदगी भर गई थी और वो काफ़ी मोटा हो गया था। खुद को शीशे में देख करके उसको एहसास हुआ कि उसको सारा दिन रूम पे बैठ करके गेम खेलने की वजह से, बैठ के खाने की वजह से उसका वज़न सिक्सटी पाउंड बढ़ गया है। उसकी माँ उसे मिलने आई तो आइजैक रो पड़ा। उसको अपनी गलती का एहसास हो गया था, उसने अपनी गलती कबूल कर ली थी। उन्होंने मिलकर के डिसाइड की कि उसको वापस से एक बार फिर से रिस्टार्ट जाना चाहिए था, बट इस बार उसने six week in patient programme और उसके बाद सात महीने का आउट पेशेंट प्रोग्राम करने का फैसला लिया। आइजैक फिर हमेशा के लिए सिएटल में रहा और कभी लौट लौट करके वॉशिंगटन डीसी नहीं आया। सिक्स वीक पेशेंट प्रोग्राम के बाद में आइजैक रिस्टार्ट सेंटर के पास ही रहने लगा था। उसे एक पार्ट टाइम जॉब भी मिल गई थी। फिर कुछ महीनों बाद उसे एक फिटनेस जिम में मैनेजर की जॉब मिल गई। उस जिम के मालिक ने जब जिम बेचने का फैसला लिया तो आइजैक ने उसने वो जिम खरीद लिया। सिर्फ चार महीने बाद ही उसके मैनेजमेंट के अंडर जिम की मेंबरशिप तीन गुना बढ़ गई थी। आइजैक के अब अच्छे दोस्त भी बन गए थे। वो अब एक फिट, हेल्दी और एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर था। उसकी वॉरक्राफ्ट की एडिक्शन हमेशा के लिए दूर हो चुकी थी, यानी कि एडिक्शन छूट सकती है। इस पॉजिटिव नोट के बाद अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं the biology of internet addiction. Behavioural addiction के पीछे की वजह क्या है? इसके पीछे की वजह है डोपामाइन लेवल में बढ़ोतरी और साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम का एक साथ होना। अगर आप डिप्रेशन या टेंशन में हैं तो शायद आप अपना दर्द कम करने के लिए फूड, ड्रग या फिर किसी और नशे के सहारा ले सकते हो। अगर आप अकेले हो, आपका कोई दोस्त नहीं है, तो आप शायद ऑनलाइन गेमिंग में फ्रेंड्स बनाएंगे। हमें सिर्फ डोपामाइन हिट से एडिक्ट नहीं बनाता, ये सब्सटेंस एडिक्शन से अलग है। शराब, तंबाकू या फिर हीरोइन जैसे ड्रग्स का सेवन करते ही हम अच्छा महसूस करने लगते हैं तुरंत।
हमें लगता है जैसे कि हमारा तनाव, हमारी परेशानियाँ हम दूर हो गई है, हमें अपना दिलो दिमाग हल्का लगने लगता है। लेकिन अगर डोपामाइन ही असली गुनाहगार होता तो शायद हर बच्चा जो अपनी पहली बार आइसक्रीम टेस्ट करता वो इसका एडिक्ट बन जाता। बिहेवियरल एडिक्शन के पीछे एक और वजह है और वो है साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स। एक इंसान होने के नाते हम सब रोमांटिक लव और पेरेंटिंग चाहते हैं, पर क्यों? क्योंकि हमारी ह्यूमन स्पीसीज को अपने जीन्स को आगे बढ़ाना रहता है। हम अपने बच्चों का ख्याल रखते हैं, उन्हें पाल पोस करके बड़ा करते हैं ताकि वो सर्वाइव कर सके और जनरेशन को आगे बढ़ा सके। हमें लव का कॉन्सेप्ट अच्छा लगता है क्योंकि हमें अपने जीन्स पास करने के लिए मैरिज और सेक्स की ज़रूरत होती है। बस इतनी सी बात है। अब अगर किसी को पेरेंट्स का प्यार ना मिले या कोई लाइफ पार्टनर ना मिले तो जो उसे प्यार करता है जाहिर है वो एडिक्शन का शिकार हो सकता है। हम सबको अपनी लाइफ में पेरेंट्स के केयर और प्यार की ज़रूरत होती है। हमें जीवन साथी भी चाहिए जो हमें चाहे। हम अपनी माँ का अनकंडीशनल लव और केयर चाहते हैं, खासकर पैदा होने से पाँच साल की उम्र तक। यही वो उम्र होती है जब एक बच्चे में सीखने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। इस उम्र में बच्चा कोई भी लैंग्वेज या सामाजिक तौर तरीका अच्छी तरीके से सीख लेता है। लर्निंग, फोकस्ड अटेंशन और सक्सेस का एम रखने के लिए लैंग्वेज ही पहली सीढ़ी होती है और सामाजिक तौर तरीके हमको दोस्त दोस्ती करना, रिश्ते निभाना सिखाते हैं और यही आगे चल करके हमें इंटीमेट रिलेशनशिप बनाने में भी हेल्प कर हेल्प करती है। अगर किसी बच्चे को प्यार और केयर ना मिले और वो बचपन से ही फ़ोन या टैबलेट के साथ वक्त गुजारे तो वो बच्चा बेसिक लाइफ स्किल कभी नहीं सीख पाएगा। वो किसी और के तो क्या खुद अपने इमोशंस भी नहीं समझ पाएगा। वो सक्सेस पाने के लिए मेहनत करना नहीं सीखेगा, उसे दूसरों के साथ शेयरिंग और एम्पैथी करना नहीं आएगा। ऐसा बच्चा दूसरे बच्चे को हर्ट करने के बाद भी सॉरी फील नहीं करेंगे। वो किसी भी दूसरे बच्चे को जा करके सीधा तुम मोटे हो, बदसूरत हो ऐसा बोल देंगे और चलता बनेंगे, क्योंकि उसको पता ही नहीं कि उसने किसी को हर्ट किया है। ये तब होता है जब बच्चा फेशियल एक्सप्रेशन रीड नहीं कर पाता है, क्योंकि उसको बस मोबाइल या टैबलेट चलाना आता है। इंसान की ज़िंदगी में एंजाइटी, डिप्रेशन, अकेलापन तब आता है जब उसे बचपन में माँ बाप का प्यार नहीं मिला होता है और इस साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम की वजह से ऐसे बच्चों या बड़ों को डोपामाइन हिट लेने के लिए शराब, सिगरेट, ड्रग्स या फिर online shopping, video game, gambling, social media या बिंज वॉचिंग की लत लत लग जाती है। और ज़रा सी भी इनसिक्योरिटी, डिप्रेशन या फिर अकेलापन फील होते ही वो इन चीज़ों का सहारा लेने लग जाते हैं। वेल, एडिक्शन कोई भी हो, इसका रूट कॉज और क्योर यही है कि आप बचपन से ही बच्चों को एक प्यार भरा माहौल दो, उनके साथ में भरपूर वक्त बिताओ, उनको अटेंशन दो। और अगर आप ये चाहते हैं कि आपका बच्चा मिजरेबल लाइफ ना जिए तो एक अच्छा पेरेंट बन करके दिखाए। अपने बच्चों को भरपूर प्यार दे जिसका वो हकदार है। आपका बच्चा बड़ा होकर के एक अच्छा इंसान बनेगा, एक सक्सेसफुल इंसान बनेगा। वो अपनी खुशियों या गम के लिए किसी ड्रग या बिहेवियर पर डिपेंड नहीं रहेगा। उसे पता होगा कि वो अपने आप में एक कंप्लीट इंसान है, उसे किसी का प्यार पाने के लिए किसी नशे की ज़रूरत नहीं है।
और आप उसके साथ हंड्रेड परसेंट है और वो पूरे कॉन्फिडेंट के साथ में दुनिया का सामना करेगा और सक्सेसफुल बन करके दिखाएगा। तो साइकोलॉजी के इस डीप सीक्रेट को समझने के बाद अब बढ़ते हैं आगे और समझते हैं इस चैप्टर को, जो कि है the ingredients of behavioural addiction. चलिए अब फ़ोन एडिक्शन पर फोकस करते हैं, यानी कि social media, online shopping, binge watching और वीडियो गेम्स। ऐसे सिक्स हुक्स यानी कि छः हुक्स है जो गेम डिज़ाइनर यूज़ करते हैं ताकि लोग अपने फ़ोन का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें और जहाँ भी चाहे हमेशा मोबाइल से चिपके रहे। फर्स्ट हुक है गोल्स। अब जैसे फिटनेस वॉचेस को ही ले लीजिए, आप अपने स्टॉक काउंट चेक करेंगे, कैलोरी काउंट करेंगे, एक्सरसाइज रेप्स, पल्स रेट, यानी हर चीज़ चेक करते रहेंगे। आप सारा दिन स्केल और नंबर ही देखते रहेंगे। जिन लोगों के पास में फिटनेस वॉच है उनके साथ कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम होने लगती है, जैसे उनको रनिंग करनी ही है तो चाहे उनके पैर दर्द ही क्यों ना कर जाए, वो कैलोरी काउंट करना नहीं भूलेंगे, चाहे वो भूखे मर रहे हो, लेकिन ये हेल्दी नहीं है। इससे हम फिट रहना तो नहीं बोल सकते हैं। फिटनेस वॉच पहनने वाले लोग यही देखते रहते हैं कि आज हम सिर्फ तेरह किलोमीटर भागे या इतना भागे, और फिर वो अपना टारगेट पूरा करने के लिए और भागते रहते हैं। ऐसे लोग अपनी स्टेप काउंट के साथ में कभी भी सेटिस्फाई नहीं होते, इसलिए वो रनिंग करते ही रहते हैं। खाते वक्त भी ऐसे लोग हमेशा कैलोरी काउंट करते हैं। बॉडी को एनर्जी के लिए शुगर चाहिए होती है, बॉडी को फिजिकल और मेंटल एक्टिविटीज़ के लिए कार्बोहाइड्रेट्स की ज़रूरत होती है। फिटनेस वॉच पहनने वाले लोग ब्रेड, चावल, चीनी ये सब खाना छोड़ देते हैं, चाहे वो कितने ही कमज़ोर क्यों ना हो जाए। सेकेंड हुक है फीडबैक। आपने शायद कैंडी क्रश ज़रूर खेला होगा। इसके मैकेनिक्स एकदम सिंपल है, तीन या पांच कैंडीज़ को एक लाइन में मैच करो तो पॉइंट मिलते हैं। लेकिन एडिक्टिव पार्ट ये नहीं है, यहाँ जो ड्रग यानी कि जो लत है उसे गेम डिजाइनर द जूस बुलाते हैं। हर मैच के लिए कैंडीज जलने लगती है, हर राइट मूव के बाद विजुअल इफेक्ट और साउंड प्ले होता है, यही इसका जूस है। हर क्लिक पर इंस्टेंट फीडबैक मांगा जाता है। स्क्रीन पर हर टैप के साथ आप और कैंडीज मैच करते रहते हो और गेम के एडिक्टिव बन जाते हो। थर्ड हुक है प्रोग्रेस। शिगेरू मियामोटो एक मास्टर गेम डिजाइनर हैं। उन्होंने सेकंड, फिफ्थ और सिक्स्थ और इसी तरीके से आगे के गेम डिजाइन किए हैं। मियामोटो वो इंसान है जिन्होंने मारियो ब्रोस और डंकी कॉन्ग बनाया था। जितने भी पॉपुलर गेम आपने खेले होंगे इसके पीछे मियामोटो का ही दिमाग है। निंटेंडो एक ऐसी कंपनी थी जो ख़त्म होने के कगार पे थी, फिर मियामोटो को हायर किया गया, मारियो ब्रदर्स क्रिएट किया। गेम की शुरुआत में सिर्फ स्पेस होता है। मारियो का न्यू प्लेयर अपनी मर्जी से कंसोल एक्सप्लोर करके पता लगाता है कि कौन से एरो से मारियो वॉक या जंप करता है, और गेमर के पास सिर्फ आगे बढ़ने की चॉइस है। लेवल वन में प्लेयर गेम की मैकेनिक्स सीख जाता है, वो ये खुद में एक मैनुअल होता है। पर मारियो किसी को भी बोरिंग नहीं लगता, एक्सपर्ट को भी नहीं। पूछे क्यों? क्योंकि मियामोटो ने गेम में सीक्रेट टेक्निक्स डाले हैं। क्या आप हंड्रेड लाइफ टर्टल के बारे में जानते हो? इसमें एक ऐसा पॉइंट आता है जब प्लेयर मारियो को जितनी बार चाहे टर्टल पर जंप करा सकता है ताकि उसे और लाइफ मिल जाए। एक एक्सपर्ट प्लेयर को ड्रैगन को हराने और प्रिंसेस को बचाने के लिए वो एक्स्ट्रा लाइफ चाहिए होती है। मारियो में यूजुअल टर्टल एक बार जंप करने पर चला जाता है, पर हंड्रेड लाइफ टर्टल एक ऐसा सीक्रेट है जो सिर्फ एक एक्सपर्ट प्लेयर ही जानता है।
फोर्थ हुक है एक्सप्लोरेशन। जैसे जैसे आप गेम में एक्सपर्ट होते जाते हो, गेम मुश्किल होती जाती है। अब गेम टेट्रिस को ही ले लीजिए, इसे रशियन साइंटिस्ट एलेक्सी पजेत्रो ने इन्वेंट किया था। टेट्रिस एक साइड प्रोजेक्ट के तौर पर क्रिएट हुआ था। ये टेनिस और फोर पीस डोमिनो गेम टेट्रोमिनोज का मिला जुला हुक है। पति जो इस गेम को प्रोग्राम करते करते खुद एडिक्टिव हो गए थे, वो फ्रस्ट्रेटेड हो गए थे क्योंकि वो गेम को ख़त्म करने वाले कोई कोड फिनिश नहीं कर पा रहे थे। फिर जब उनका काम पूरा हुआ तो उनके कलीग्स भी इस गेम के एडिक्ट बन गए। इसमें लेवल सीक्रेट होते हैं, जैसे जैसे आप इसमें स्किल्ड होते हैं गेम और हार्ड होता चला जाता है। ब्लॉक्स तेज़ी से नीचे गिरने लगते हैं और आपको उनकी ज़रूरत नहीं होती, फिर भी वो आपको वही मिलते हैं। जब एक लाइन कंप्लीट करते हैं तो तुरंत गायब हो जाते हैं, फिर आपकी सारी गलती बचती है जो आपको ठीक करनी होती है। और यही होता है एस्केलेशन। मिहाई चिक्सेंटमिहाई ने अपनी इंटरनेशनल बुक में इसको एक्सप्लेन किया है। एनजाइटी और बोर्डम के बीच में एक पतली सी लाइन है। गेम अगर इजी हो तो एक्सपर्ट बोर हो जाएंगे और गेम खेलना बंद कर देंगे। तो इसका सॉल्यूशन है कि लेवल डिफिकल्ट बना दिया जाए जो गेमर की एबिलिटी से मैच करे, उसको चैलेंज करे कि वो और ज़्यादा कोशिश करे। इस तरीके से प्लेयर बोर ना होकर के गेम क्विट नहीं करेगा क्योंकि उसके सामने चैलेंज होंगे। हर टीचर और पेरेंट को ये बात मालूम होनी चाहिए और एक स्टूडेंट की या बच्चे को एंगेज करने के लिए एक्टिविटी उनके एक्सपर्ट लेवल से मैच होनी चाहिए और टास्क भी चैलेंजिंग होने चाहिए। एक्सप्लेनेशन रूल है कि प्लेयर हमेशा जीतेगा तो बोर हो जाएगा और अगर हमेशा हारेगा तो गेम क्विट कर देगा। इसीलिए तो कैसीनो में स्लॉट मशीन में कुछ गिने चुने ही जीत पाते हैं और बाकी सब हारते हैं। और हर गैम्बलर ये सोच करके दाव लगाता है कि शायद वो अगला दाव जीत जाए, पर हर दाव के साथ वो अपना पैसा हारता रहता है। और जैसे गैम्बलर क्विट करने की सोचता है तो स्लॉट मशीन उसे जिता देती है और वो फिर एक बार गेम खेलने के लिए मोटिवेट हो जाता है। Lottery and TV game shows का भी यही सीक्रेट है। व्यूअर्स को जब लगता है कि कोई नहीं जीत रहा है तो अचानक जैकपॉट विनर अनाउंस होता है और व्यूअर्स फिर से गेम देखने में मशहूर हो जाते हैं। फिफ्थ हुक है फ्लिप हैंगर। क्या आपको आपको वो गाना याद है सितंबर बाय बी गीस? जरा इस सॉन्ग को अपने माइंड में रिफ्लेक्ट कीजिए, बड़ी ही कैची ट्यून है इसकी, सुन के तो देखिए। क्या तुम्हें सितंबर ट्वेंटी फर्स्ट की नाइट याद है? इसका कोरस कोरस और अगली लाइन जो वहाँ पर चढ़ जाती है, आप सुन के देखना। और इसको ही फ्लिप हैंगर बोलते हैं। लोग इसी गाने, मूवी या सीरीज़ के एडिक्टिव हो जाते हैं क्योंकि हमारा ब्रेन क्लोजर पसंद करता है। हमको कोई क्लोजर चाहिए होता है ताकि हम मूव ऑन हो सके और नेक्स्ट टास्क पर फोकस कर सके। अगर मूवी ओपन एंडेड हो गई तो हम इसके लिए पागल हो जाते हैं। हम यही सोचते हैं कि एंड में क्या होगा। सिर्फ यही चीज़ ऑल टाइम टॉप सीरीज़ के लिए भी लागू होती है और जैसे द सोप्रानोज के अलावा, और ये लिस्ट एंडलेस है। अब आप समझ गए होंगे कि क्यों अक्सर लोग एक्स लेवल या पार्टनर को भूल नहीं पाते जिसने अचानक से ब्रेकअप कर लिया। वो इसीलिए क्योंकि हमें क्लोजर नहीं मिल पाया है और ये फ्लिप हैंगर वाली सिचुएशन है।
और अब सिक्स्थ और लास्ट हुक है सोशल इंटरेक्शन, यानी कि लाइक्स जो हमें सोशल मीडिया में मिलता है। हम अपने फोटोज़, वीडियोज़ या स्टेटस पोस्ट करते हैं ताकि हमको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक मिल सके। आपको एक सीक्रेट टिप देते हैं, अगर आप अपने फीड के हर पोस्ट को लाइक करें तो भी आपको ज़्यादा लाइक मिलेंगे। लोग आपकी पोस्ट तभी लाइक करेंगे जब आपने उनके पोस्ट पे लाइक किया हो। रमित चावला एक ऐप डेवलपर हैं, उन्होंने लवमेटिकली क्रिएट किया है जो ऑटोमेटिकली आपके इंस्टाग्राम के पोस्ट पर लाइक करते हैं। 14 फरवरी 2014 को चावला ने 5000 यूजर को अपने ऐप डाउनलोड करने दी थी। सिर्फ दो घंटे बाद ही लवमेटिक के टर्म्स एंड कंडीशन को तोड़ने के लिए शट डाउन कर दिया था। तो कुल मिलाकर के एडिक्शन एक साइकोलॉजिकल गेम है। गेम्स एंड एप्लीकेशन हमारे साइकोलॉजिकल बिहेवियर को देख करके ही डेवलप किए जाते हैं। और जब हम ये समझ गए हैं एडिक्शन से छुटकारा पाना मुश्किल है। चलिए कंक्लूजन के जरिए इस समरी को रिवाइज कर लेते हैं और ठान लेते हैं कि अगर हमारा एडिक्शन लेवल माइंड लेवल पे, एडवांस लेवल पे है तो हमको इससे छुटकारा पाना ही है। तो फिर चलिए एक बार फिर हम इंटरनेट के छः एडिक्शन हुक को दोहराते हैं। ये है goals, feedback, progress, escalation, cliffhanger और एक सोशल इंटरेक्शन। इनके चक्कर में हम कभी दोबारा नहीं पड़े तो ही अच्छा है, तो ही हम एडिक्शन से बच सकते हैं। और सब्सटेंस या फिर बिहेवियर के प्रति कोई भी एडिक्शन एडिक्शन हो सकता है। लोगों के ऐसे कोई ग्रुप नहीं होते जो इसकी तरफ ज़्यादा एडिक्टेड हो या फिर कोई ऐसी स्पेशल ब्रेन वायरिंग नहीं होती है जो इंसान को एडिक्ट बना दे। तो सच तो ये है कि शराब, सिगरेट और ड्रग्स इंसान को एडिक्टेड बनाने के लिए ही खास तौर पे बनाए गए हैं। यही वजह है कि लोग इनके जंगल में फंस जाते और चाह करके भी छोड़ नहीं पाते हैं। यही बात जुए की लत, social media, online shopping, binge watching और वीडियो गेम्स पर भी लागू होती है। गेम डिजाइनर लोगों को एडिक्टेड बनाने के लिए इंटरनेट हुक्स का इस्तेमाल करते हैं। बिहेवियरल एडिक्शन में साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम मेन फीचर है, लेकिन अगर किसी के पास में प्यार करने वाला साथी, देखभाल करने वाला पेरेंट्स है तो बिहेवियरल एडिक्शन का शिकार होने से बचा जा सकता है। एंजाइटी, डिप्रेशन और अकेलेपन से घबरा करके लोग अक्सर कुछ ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो जाते हैं जो उनको डोपामाइन हिट का इफेक्ट देती है। लेकिन अब सवाल यह है कि इस फ़ोन के एडिक्शन से कैसे बचा जाए। तो अपना फ़ोन दूर रख दीजिए, सारे ऐप्स डिलीट कर दीजिए। ऐसे जीना स्टार्ट करने की प्रैक्टिस करें जैसे आप एटी या नाइन्टीज़ के दिक्कत में दशक में जी रहे हैं, जब इंटरनेट या मोबाइल नहीं हुआ करते थे। और जिन्हें अपने आप से मिलना होगा, बात करनी होगी, वो कोई ना कोई तरीका तो ढूंढ ही लेंगे। वर्क प्लेस में ज़रूरी मैसेजेस आते रहेंगे, आपको पता भी चलता रहेगा। इस बात का यकीन रखिए कि इंटरनेट को एकदम अवॉइड करने से आप किसी मुसीबत में नहीं फंसेंगे और ना ही किसी एडिक्शन का शिकार होंगे। क्या आपको लगता है कि इंटरनेट के बिना जीना मुश्किल है? तो ज़रा सोचिए, अस्सी या नब्बे के दशक के लोग कैसे रहते होंगे। और वहाँ तक जाने की ज़रूरत नहीं है, आज भी ऐसे लोग हैं। और अगर आप सोचते हैं कि टाइम में डिफरेंस था, तब भी ऐसे बहुत से लोग हमारे आसपास हैं जो बिना इंटरनेट एडिक्शन के जीते, जो बिना एंड्रॉयड फ़ोन के जीते, जो बिना व्हाट्सएप और सोशल मीडिया के अपने लाइफ को बखूबी जीते हैं, क्योंकि उनका फोकस अपने काम पे रहता है।
देखिए, म्यूज़िक तब भी होता था, तब भी मज़े करते थे, ऑफलाइन रह करके भी आप उतना ही एंजॉय कर सकते हो। आप माउंटेन क्लाइंबिंग कर सकते हो, नेचर वॉक पे जा सकते हो, लाइव कॉन्सर्ट अटेंड कर सकते हो, या अपनी फैमिली या दोस्त के साथ में खाना खाने के लिए रेस्टोरेंट में जा सकते हो। फ़ोन के बगैर आप अपने आसपास की दुनिया को और बेहतर तरीके से देख और समझ पाओगे। आपकी फैमिली और फ्रेंड्स और ये पूरी दुनिया कितनी इंटरेस्टिंग है, ये आप तभी जान सकते हैं जब आपका मोबाइल आपसे दूर होगा। तो कुछ देर के लिए अपना मोबाइल टर्न ऑफ कर दीजिए, अपने राउटर के आवाज़ वायर निकाल के रख दीजिए और दुनिया को देखिए, क्योंकि अभी भी बहुत कुछ ऐसा है जो हमने एक्सप्लोर नहीं किया है ना। तो उम्मीद करते हैं कि पॉजिटिविटी से भरी हुई यह समरी जो कि सॉल्यूशन देती है एडिक्शन से बचने का, आपको ज़रूर पसंद आई होगी। और अगर कोई दूसरी समरी आपको सुननी है, कोई दूसरी, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, मैसेज कर सकते हो, कोई फीडबैक देना हो तो भी दे सकते हो। Thank you for listening this audio, thank you so much.